अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी के इस नए वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि जम्मू कश्मीर में इस बार अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ के लिए कॉमन काउंसलिंग होने वाली है। यानी कि अगर आपको जम्मू कश्मीर में किसी भी डिग्री कॉलेज है वो कश्मीर यूनिवर्सिटी के एफिलेटेड हो, जम्मू यूनिवर्सिटी के एफिलेटेड हो, क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर या क्लस्टर यूनिवर्सिटी जम्मू या इस्लामिया कॉलेज हो या कोई भी ऑटोनोमस ब्रांच जैसे जीडीसी बारामूला हो, सब में जो एडमिशन प्रोसेस होगी वहाँ पे एक एक ही काउंसलिंग आपको करनी पड़ेगी दोनों सीयूईटी वालों के लिए भी और नॉन सीयूईटी बोले तो जिन कैंडिडेट ने सीयूईटी ना भी दिया होगा, सभी के लिए यहाँ पे एक ही लिंक जो है वो बनाई गई है। सभी के लिए यहाँ पे सिमिलर प्रोसेस यहाँ पे रहने वाली है, यानी कि कॉमन काउंसलिंग रहने वाली है। इस बीच अब आपको काउंसलिंग का फॉर्म कैसे फिलअप करना है वो मैं इस वीडियो में आपको लाइव डेमो करके दिखाऊंगा। मैं Step By Step सारा प्रोसीजर आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है, क्योंकि पहली बार कॉमन काउंसलिंग यहाँ पे जम्मू कश्मीर में होने वाली है। काफ़ी लेंथी प्रोसेस है एप्लीकेशन फॉर्म की और स्टूडेंट्स को भी यहाँ पे कल से काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आ रही हैं, इसलिए इसलिए इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना फॉर्म ईजिली दस पंद्रह मिनट में अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको step by step form filling का प्रोसीजर समझाने जा रहा हूँ। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना। लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे आपको यूजी कोर्सेज का फॉर्म फिलिंग का प्रोसीजर क्या रहने वाला है। तो फॉर्म फिलिंग करने के लिए मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैंने कल भी लाइव प्रोसीजर पे वीडियो डाला था, हालांकि उसमें कुछ स्टूडेंट्स की डिटेल्स आ रही थी तो यूट्यूब ने वो वीडियो रिमूव कर दिया, क्योंकि यूट्यूब की गाइडलाइंस के खिलाफ होता है कि अगर हम एजुकेशनल चैनल पर कोई भी वीडियो डालेंगे तो उसमें स्टूडेंट की डिटेल्स शो नहीं होनी चाहिए। तो इसलिए यहाँ पर मैं आपको पीडीएफ के जरिए सारा प्रोसेस मैंने आपको जो है वो यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो पूरा एंड तक वीडियो देख लेना, Step By Step सारा प्रोसीजर आप देख लेना। तो फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको क्या काम कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ पे आपको जाना है। जाने के बाद आपको जो है वो जेके एडमिशन समोट पोर्टल मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको ऊपर थ्री डॉट्स पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन वाला जो ऑप्शन है इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा। न्यू रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे जो ही आप क्लिक करोगे आपके पास इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा रजिस्ट्रेशन का। इधर आपको सिलेक्ट करना है कि आपने सीयूईटी का एंट्रेंस दिया है या नहीं दिया है। अगर आपने दिया है तो इसको यहाँ पे क्लिक करके आपको यस सेलेक्ट करना है, अगर नहीं दिया तो नो करना है। नो वालों के लिए मैं सेपरेट वीडियो अपलोड करूँगा। तो वो करने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। सबमिट वाले ऑप्शन पर जो ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको जो वो सीयूईटी का अपना एप्लीकेशन नंबर जो आपका होगा टू थ्री थ्री करके वो डालना पड़ेगा। और उसके साथ साथ यहाँ पे नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी सेलेक्ट करनी पड़ेगी, डे मंथ और उसके बाद ईयर, ये सब आपको सीयूईटी के एप्लीकेशन फॉर्म के हिसाब से डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड जो ये वाला दिया है आपको, ये वाला जो कैप्चा कोड है इसको इधर फिलअप करना पड़ेगा। यहाँ फिलअप करने के बाद आपको रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। रजिस्टर वाले ऑप्शन पर जो ही आप क्लिक कर लोगे, रजिस्टर वाले ऑप्शन पर जो ही आप क्लिक कर लोगे आपकी ईमेल पे एक ओटीपी आ जाएगी और आपके मोबाइल नंबर पर भी एक ओटीपी आ जाएगी। वहाँ पे जाके आपको वो ओटीपी जो होगी वो फिलअप करनी पड़ेगी। फिलअप करने के बाद आपको एक पासवर्ड रखना पड़ेगा, कुछ भी password A B C at the rate one two three वो आपने रख लिया। रखने के बाद आपको वहीं पे फिर लॉगिन वाले पेज पे रीडायरेक्ट कर दिए जाओगे।
लॉगिन वाले पेज पे जो ही आप रीडायरेक्ट हो जाओगे, वहाँ पे आपको जो है वो लॉगिन करना पड़ेगा अपना सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड लगा के। जो ही आप लॉगिन करोगे, आपके पास इस तरीके का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिलेगी, ईमेल आईडी देखने को मिलेगी, किस डेट को आपने रजिस्ट्रेशन करी है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे अपने डिटेल्स आने के बाद यहाँ पे आपको जो है वो व्यू आर एडिट प्रोफाइल वाला जो ऑप्शन होगा, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। इस पर जो ही आप क्लिक कर लोगे, यहाँ पे आपके पास जो है वो इस पे जो ही आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आपके पास जो वो अपना एप्लीकेशन की डिटेल्स जो आपकी सीयूईटी का फॉर्म होगा उसके हिसाब से कुछ डिटेल्स आ जाएंगी और कुछ डिटेल आपको खुद से फिलअप करनी पड़ेंगी। जैसे आपका नाम वहीं से आ जाएगा, जेंडर भी आपका वहीं से आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पे अपनी कैटेगरी आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी। इस वाले ऑप्शन में कैटेगरी आपके पास कोई है या नहीं है। उसके बाद सोशल कैटेगरी यहाँ पे आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी, जैसे आर बी है, S C S R B है, पी एस पी है, मतलब S C B C category की जो होगी वो आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे आपकी ईमेल I D वहीं से आ जाएगी, अल्टरनेट ईमेल I D डालने की जरूरत नहीं है। मोबाइल नंबर भी आपका वहीं से आ जाएगा। अल्टरनेट मोबाइल नंबर में आप फादर या मदर का मोबाइल नंबर यहाँ पे आप डाल दीजिएगा। उसके बाद अल्टरनेट मोबाइल नंबर फिर से आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद ब्लड ग्रुप अपना यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा, A positive, B positive, A B positive, जो भी होगा वो यहाँ पे आप रख लीजिए। रिलीजन अपना सेलेक्ट करना पड़ेगा, are you citizen of India, इसको यस आपको करना पड़ेगा। जम्मू कश्मीर की डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपके पास है तो इसको आपको यस करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है वो अगर आप गवर्नमेंट जॉब वगैरह करते हैं तो इसको यस कीजिए, अगर नहीं तो नो कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको फैमिली डिटेल्स में आपकी मदर का नाम डालना पड़ेगा, मदर की ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करनी पड़ेगी, उनकी क्वालिफिकेशन डालनी पड़ेगी। उस उसके साथ साथ मोबाइल नंबर उनका है तो डाल दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। फादर का नाम डालना पड़ेगा, उनकी ऑक्यूपेशन और क्वालिफिकेशन डालनी पड़ेगी। उसके बाद उनका मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा, गार्डियन की डिटेल्स आपको वहीं से आ जाएंगी, ये सेलेक्ट करने की आपको ज़रूरत नहीं है। इमरजेंसी कंटेक्ट नंबर में आप अपना मोबाइल नंबर डाल देना, क्योंकि उस पर आगे चल के आपको मैसेजेस वगैरह आते रहेंगे, तो इमरजेंसी में अपना नंबर डाल देना। उसके बाद कंबाइंड फैमिली इनकम यहाँ पे आपकी सिलेक्ट करनी पड़ेगी, रैंडमली जितनी भी इनकम आपकी होगी ईयरली वो यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद अगर आपने इससे पहले हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट में रजिस्ट्रेशन करी है तो इसको आप यस कीजिए, अगर नहीं किया तो नो कर दीजिए। उसके बाद अदर कोटा के लिए अगर आप पीडब्ल्यूडी वाले हैं तो यस कीजिए, अगर नहीं है तो नो कीजिए। कश्मीरी माइग्रेंट है तो इसको यस कीजिए, नो अदरवाइज नो कीजिए। Are you single girl child, यानी कि अगर आप अपने मम्मा पापा की इकलौती बेटी हैं तो आप यस कीजिए, अगर और भी बहन है आपको तो इसको नो करना पड़ेगा आपको। उसके बाद आपको एड्रेस में अपना address line number one, line number two, line number one अपने गाँव का नाम डाल दीजिए, सिटी का नाम डाल दीजिए, और उसके बाद लाइन नंबर टू में अपने मोहल्ले का नाम डाल दीजिए। कंट्री अपनी सेलेक्ट कीजिए, स्टेट अपनी सेलेक्ट आपको करनी पड़ेगी, डिस्ट्रिक्ट अपनी सेलेक्ट करनी पड़ेगी, सिटी और पिन कोड अपना डालना पड़ेगा, और परमानेंट एड्रेस आपका सेम अगर है तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही ये वाला एड्रेस जो होगा ये आपका ऑटोमेटिकली फिलअप हो जाएगा। ये सब फिलअप करने के बाद <clears throat> सेव एंड नेक्स्ट वाला ऑप्शन जो नीचे है आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही यहाँ पे जो आपने ऊपर डिटेल्स डाली होगी उसका यहाँ पे आपको प्रीव्यू देखने को मिलेगा। इसमें यहाँ पे आपको जो जो आपने ऊपर डिटेल्स डाली वो सारी आपको देखने को मिलेंगी। इनको आपको एक अच्छी तरह से चेक कर लेनी है, सारी डिटेल्स मेरी ठीक है या नहीं है। अगर आपको ठीक लगे आपको यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट सेक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर कुछ गलत लगे अपडेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। जिसका ठीक होगा वो प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेगा। प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जो ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपके पास जो है वो आ, आ, मतलब यहाँ पे आपके पास जो है वो इस तरीके का एक पेज ओपन हो जाएगा। इसमें यहाँ पे आपकी अचीवमेंट्स डालनी पड़ेगी, यानी कि अगर आपके पास एनसीसी है या कोई और अचीवमेंट आपने हायर सेकेंडरी लेवल तक करी है उसकी डिटेल्स आपको डालनी पड़ेगी। अगर कुछ भी आपने अचीव नहीं किया तो आप नीचे आके इसको यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट वाला जो ऑप्शन होगा आपको इस पर क्लिक करना होगा। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है, ऑप्शनल है। एनसीसी अगर आपके पास है तो उसकी डिटेल्स वगैरह डालनी पड़ेगी। कंपिटेटिव लेवल सर्टिफिकेट कोई आपने लिए उसकी डिटेल डालनी पड़ेगी। नहीं है तो आप इसको नेक्स्ट स्किप भी कर सकते हैं, नेक्स्ट वाले पेज पर आपको चले जाना पड़ेगा। नेक्स्ट वाले पेज पे जो ही आप चले जाओगे यहाँ पे आपके पास जो है वो ट्वेल्थ और टेंथ की डिटेल्स डालनी पड़ेगी। इसमें सबसे पहले यहाँ पे आप देख लीजिए ऊपर ट्वेल्थ की यहाँ पे स्कूल डिटेल्स आपको डालनी पड़ेगी। ट्वेल्थ की डिटेल्स में अपनी हायर सेकेंडरी का नाम डालना होगा, टाइप ऑफ स्कूल गवर्नमेंट है या प्राइवेट है, सेमी गवर्नमेंट है, जो भी वो डालना पड़ेगा। मीडियम ऑफ स्टडी जम्मू कश्मीर में इंग्लिश होता है वो डालना पड़ेगा। अपने स्कूल का एड्रेस डालना पड़ेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको टेंथ की डिटेल्स भी डालनी पड़ेगी। टेंथ का पासिंग ईयर क्या था आपका, स्कूल टाइप क्या था, गवर्नमेंट था या प्राइवेट था। उसके बाद क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन स्टेट किस स्टेट से आपने टेंथ पास किया। उसके बाद बोर्ड का नाम डालना पड़ेगा, स्कूल का एड्रेस डालना पड़ेगा, रोल नंबर डालना पड़ेगा, रिजल्ट का मोड आपको परसेंटेज थी या एस थी, परसेंटेज होती है, मैक्सिमम मार्क्स कितने थे और आपने मार्क्स कितने लिए वो यहाँ पे आपको डालने पड़ेंगे। उसके बाद ये सारे डालने के बाद आपकी ट्वेल्थ की डिटेल्स वगैरह आपने डाल दी। उसके बाद आपको सेवन नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेवन नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जो ही आप क्लिक कर लोगे, जिस हिसाब से आपने अपनी ट्वेल्थ की डिटेल्स डाली उस हिसाब से आपका डेटा जो है वो फैच हो जाएगा। फैच होने के बाद आपको सारी डिटेल्स नीचे आ जाएंगी कि आपके टेंथ में ट्वेल्थ में कितने मार्क्स थे, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायो के, एडिशनल सब्जेक्ट के, वो सारी कुछ आपको वहाँ पे देखने को मिलेगी। जिस हिसाब से आपने ट्वेल्थ की डिटेल्स डाली है उसमें आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स में ट्वेल्थ का रजिस्ट्रेशन नंबर भी डालना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर आपका ट्वेल्थ की मार्कशीट के लास्ट पे लिखा होगा R E G number N one करके, वो डालना पड़ेगा। रोल नंबर डालना पड़ेगा ट्वेल्थ का और ट्वेल्थ का पासिंग ईयर आपको डालना पड़ेगा। ये सब डालने के बाद ऑटोमेटिकली आपकी ट्वेल्थ की डिटेल्स वहाँ पे आ जाएंगी। वो सब डिटेल्स जब आ जाएंगी आपको एक बार उनको चेक कर लेना सारी कुछ ठीक है। अगर आपको ठीक लगे आपको यहाँ पे प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। अगर कुछ गलत लगे अपडेट डिटेल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक आपको करना पड़ेगा। जिनका ठीक होगा वो प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे। जो ही प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी आ जाएगी कि किस किस कोर्स के लिए आप एलिजिबल हो। जिस हिसाब से आपने डिटेल्स डाली, सीयूईटी की डाली या आपने ट्वेल्थ की डिटेल्स डाली, उस हिसाब से यहाँ पे आपको आ जाएगी हर यूनिवर्सिटी का नाम, उसमें कौन सा कोर्स उसके लिए एलिजिबल हो या नहीं हो, येस नो आपको यहाँ पर आ जाएगा। काफ़ी सारी कोर्सेज का यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। आप सारी कोर्सेज का यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। इसमें आपको कुछ भी सिलेक्ट वगैरह करने की जरूरत नहीं है, आप जितने कोर्स के लिए एलिजिबल होगा उनको यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या काम कर लेना, प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। प्रोसीड टू नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जो ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स डालने पड़ेंगे, जिसमें सीयूईटी वाले कैंडिडेट्स को फोटो और सिग्नेचर वहीं से अपडेट हो जाएगा। उसके बाद उनको टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट डालनी पड़ेगी, डोमिसाइल सर्टिफिकेट डालनी पड़ेगी बस। और उसके साथ साथ जो नॉन सीयूईटी वाले होंगे जिनको उनको फोटो भी डालना पड़ेगा, सिग्नेचर भी डालना पड़ेगा, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट भी डालनी पड़ेगी और उसके साथ साथ यहाँ पे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी डालनी पड़ेगी। और जो कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे उनको रिजर्वेड कैटेगरी भी अपनी डालनी पड़ेगी। ये सब डालने के बाद इन डॉक्यूमेंट्स का आपको ख्याल रख लेना, उनका साइज दस से दस से लेकर पाँच सौ के बी के बीच में होना चाहिए, यानी कि नॉर्मल फोटो आप लेके उसको क्रॉप वगैरह अच्छी तरह से कर लेना, वो यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। जब डॉक्यूमेंट्स आप अपने डालोगे आपको एक बार यहाँ पे फिर नीचे आकर डिक्लेरेशन का भी बोले बोला जाएगा कि आप एक बार डिक्लेरेशन दे दीजिए, जो आपने ऊपर डिटेल्स डाली वो ठीक है। इसमें आपको सिंपली क्या काम कर लेना है, यहाँ पे इन बॉक्सेस पे आपको टिक टिक करना है, काफ़ी डिटेल्स होंगे जो जो ऊपर आपने डाली है, सारी डिटेल्स को आपको डिक्लेयर डिक्लेरेशन देनी है। ये जब डिक्लेरेशन आप दे दोगे सारे ऑप्शंस को, उसके बाद नीचे आके आपको कंफर्म एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। कंफर्म एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपका रजिस्ट्रेशन वाला जो सेक्शन है वो यहाँ पे आपका कंप्लीट हो गया, ठीक। जो ही आप कंफर्म एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे सबमिट हो गया, रजिस्ट्रेशन आपकी सबमिट होगी, फुल प्रोफाइल डिटेल आपकी अपडेट हो गया। अब यहाँ पे आपको फाइनल जो स्टेप रहता है वो यहाँ पे आपको कोर्सेज सेलेक्ट करने का रहेगा कि आपने किस किस कोर्स के लिए आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके लिए यहाँ पे आपको नीचे का आना पड़ेगा। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको व्यू प्रोग्राम एलिजिबिलिटी का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही यहाँ पे आपको पहले सीयूईटी का स्कोर कार्ड आपको आ जाएगा, उसके बाद प्रोग्राम किस किस के लिए आप एलिजिबल हो, उसके बाद सिलेक्शन देनी पड़ेगी और प्रीव्यू देना पड़ेगा। सीयूईटी का स्कोर कार्ड में यहाँ पे आपको अपना नाम आ जाएगा, फॉर्म का नंबर आ जाएगा और यहाँ पे आपको स्कोर कार्ड आपको आ जाएगा, किसको किसमें आपके कितने मार्क्स हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। ये सब देखने के बाद आपको नीचे अगर लगे कि सारा कुछ ठीक है तो डिक्लेरेशन पे आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद I accept वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक जो ही आप करोगे यहाँ पे आपके पास जो है वो दिखाएगा कि आपने कौन कौन सा फॉर्म फिलअप करते समय पेपर वहाँ पे रखा था, जैसे इस कैंडिडेट ने बायोलॉजी रखा था, बायो बायोटेक्नोलॉजी रखा था, ये सब आपको ठीक लगे आपको प्रोसीड टू प्रेफरेंस सिलेक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रेफरेंस सिलेक्शन वाले ऑप्शन पे जो ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपके पास इस तरीके के फिल्टर आ जाएंगे। इसमें चाहे तो आप फिल्टर वाइज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे आप डिस्ट्रिक्ट वाइज रखना चाहते हो तो डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए, यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कीजिए, प्रोग्राम सेलेक्ट कीजिए, कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, या आप डायरेक्टली यहाँ पे यूनिवर्सिटी अपनी सिलेक्ट कर देना जिस यूनिवर्सिटी में आपको जाना होगा। उसके बाद प्रोग्राम आपको सिलेक्ट करना है, कौन सा प्रोग्राम आप किस प्रोग्राम में आपको जाना जाना चाहते हैं, जैसे बी ए ऑनर्स इन या B S C honours in physics, B S C honours in chemistry, zoology, botany, जो भी होगा। उसके बाद कॉलेजेस का यहाँ पे आपको नाम आ जाएगा, उसमें भी आप सिलेक्ट कीजिए। अप्लाई फिल्टर पे आप क्लिक करोगे, नीचे यहाँ पे आपको उन कॉलेजेस का यहाँ पे नाम आ जाएगा। उसमें आपको सिंपली क्या काम करना पड़ेगा, सिलेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको देख, देखने को मिलेगा कितने कॉलेज आपने रखे। जैसे अभी एक आ रहा है तो इसी तरह से दो तीन चार जितने आप जितनों के लिए आप एलिजिबल हो वहाँ यहाँ पे आपको रखने पड़ेंगे। उसके बाद ये रखने के बाद आपको क्या काम करना होगा, अप्लाई फिल्टर कर दिया आपने, नीचे आके आपको कॉलेज का नाम देखने को मिला, वो कॉलेज आपने यहाँ पे अपने रख दिया। उसके बाद प्रीव्यू यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कौन कौन सा कॉलेज आपने रखा है, वो प्रीव्यू जब आपने रख लिया, एलिजिबिलिटी मतलब अपना कोर्स अपने अपने सेलेक्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आपकी प्रेफरेंसेस वगैरह आपने अपडेट कर दी अपनी प्रेफरेंसेस। उसके बाद आपको क्या काम कर लेना, प्रोसीड टू प्रीव्यू सेक्शन, ठीक। प्रेफरेंसेस आपने रख ली। अब आप एक बार अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू यहाँ पे ले लीजिए। पूरा एप्लीकेशन फॉर्म जो भी आपने सबमिट किया था वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो डिटेल्स अगर आपको सारी कुछ ठीक लगे तो उसके बाद आपको फाइनल सबमिट लास्ट पे आ जाएगा। फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फाइनल यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। फाइनल सबमिट होने के बाद आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म का ऊपर प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। प्रिंट पे ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आपका पूरा एप्लीकेशन फॉर्म जो होगा उसका यहाँ पे आपको पीडीएफ डाउनलोड करने को मिलेगा। इसमें आपको कोई भी फी वगैरह पे करने की जरूरत नहीं है। तो ये था आपका सी यू जी एडमिशन्स की एप्लीकेशन फॉर्म का प्रोसीजर। Step By Step मैंने आपको सारा प्रोसीजर लाइव करके दिखा दिया, ए टू जेड मैंने आपको सारी डिटेल्स इस वीडियो में बता दी। तो कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन अगर आपका है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी नॉन सीयूईटी वाले जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए मैं सेपरेट वीडियो अपलोड करके उनका थोड़ा सा प्रोसेस डिफरेंट होता है पहले एक दो पेजेस में, बाकी की जो प्रोसेस होती है वो पूरी की पूरी सेम होती है जैसे सीयूईटी वाले कैंडिडेट्स के लिए है। वो मैं आपको आने वाली वीडियो में दिखाऊंगा सारा प्रोसेस लाइव करके। तो फिलहाल कोई डाउट कंफ्यूजन अगर आपका है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।